सो now most awaited अब रोड टू Nasdaq और यहाँ पर Brightcom group के ऊपर बहुत सारे सवाल हैं Nasdaq को लेकर कि Nasdaq में लिस्टिंग के लिए इनके पास वो चीज़ें नहीं है जो कि Nasdaq में मांगी गई हैं, like market cap, like earning. तो अर्निंग का बिल्कुल भी यहाँ पर कोई भी लेना देना नहीं है। यहाँ पर अर्निंग ठीक ठाक है, लेकिन जो वैल्यूएशन की आपने बात कही रही है उसकी बात मैं आगे करूंगा लास्ट में। पहले हम ये देख लेते हैं कि बेनिफिट क्या-क्या मिलने हैं Nasdaq में जाने से और क्या-क्या आपके पोर्टफोलियो पे चेंज आ जाएगा, क्या-क्या आपके लाइफ में चेंज आने वाला है। Nasdaq का दूरी अब ज़्यादा नहीं रही है। तो सबसे पहले तो Nasdaq में ही क्यों लिस्ट करवा रहे हैं, Nasdaq में ही क्यों लिस्ट करवा रहे हैं? देखिए, क्योंकि आपका पहली बात तो आपकी टेक कंपनी IT से बिलोंग करती है, IT में एड टेक और एड टेक यहाँ पर जो है जितनी भी टेक्नोलॉजीज कंपनी है वो सबसे सब यहाँ पर Nasdaq में लिस्टिंग होती है, इसीलिए यहाँ पर Nasdaq चुना गया है कंपेयर टू यहाँ पर डाउ जोन्स। मे बी पॉसिबल है, यहाँ पर कोई खराब बात नहीं है, डाउ जोन्स कोई यहाँ पर, यहाँ पर नहीं लिया गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डाउ जोन्स में भी शामिल हो सकती है, ऐसा कहीं भी यहाँ पर लिखा नहीं गया कि ये चीज़ आपकी यहीं पर रहने वाली है। लेकिन यहाँ पर हम Nasdaq को टेक इंडेक्स के नाम से ज़्यादा जानते हैं, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत ही नहीं। जब Nasdaq है तो फिर हमें इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। सेम टू सेम यहाँ पर ऐसा ही है कि यहाँ पर जैसे कि जैसे कि हमारा निफ्टी और सेंसेक्स है, हमारे यहाँ दोनों शेयर में लिस्ट होते हैं, मतलब एक शेयर होता है वो एनएसई में और बीएसई दोनों जगह लिस्ट होता है। सेम टू सेम वहाँ पर भी ऐसा ही है डाउ जोन्स और Nasdaq, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा एडवांस में ज़्यादा रहते हैं, तो फिर Nasdaq टेक और भैया यहाँ पर जो है डाउ अपना जो ओल्ड और न्यू मॉडल्स हैं वो सब उसमें आते हैं। तो उम्मीद है आपका Nasdaq का क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर Nasdaq में क्यों जा रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Nasdaq में जाने से क्या मिलने वाला है। यहाँ पर Nasdaq में जाने से आपको वैल्यूएशन मिलने वाली है। जी हाँ, वैल्यूएशन कैसे मिलने वाली है, क्योंकि देखिए इंडिया में वैल्यूएशन पाना इतना आसान नहीं है। आपका वैल्यूएशन का होता तो विप्रो अभी यहाँ पर इतना ज़्यादा गिरता नहीं, प्लस इसके साथ साथ विप्रो की वैल्यूएशन यहाँ पर दो ढाई तीन लाख करोड़ रुपए की होती नहीं उस कंपनी की, जबकि उसकी कंपनी की जो अर्निंग है वो 80,000 करोड़ के आसपास की नेट सेल है इस साल की, यानी मार्च 2022 का अगर हम रिजल्ट देखें तो। इवन यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो समथिंग 50,000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। और विप्रो आप तो जानते ही जानी मानी कंपनी है, लेकिन उसका मार्केट कैप अभी भी यहाँ पर है। इन्फोसिस जो कि देश की जानी मानी कंपनी है, लेकिन उसका मार्केट कैप कहाँ पर है? टीसीएस यहाँ पर ये आप अगर एक चीज़ गौर करेंगे ना तो यहाँ पर, लेकिन ये एक बात यहाँ पर आ जाती है कि ये सर्विस कंपनी भी है।
वो सर्विस कंपनियों की वैल्यूएशन भी हमको देखनी होती है। तो यहाँ पर ना आपका एड टेक का वैल्यूएशन जो है वो आपको ट्रेड डेस्क से ही नापा जाएगा। आपकी अमेरिका कंपनी में, अमेरिका में सिर्फ ट्रेड डेस्क ही लिस्ट नहीं है, बहुत सारी कंपनियां हैं जो कि बहुत अच्छी हैं, ट्रेड डेस्क को कॉम्पीट कर रही हैं, उनको भी देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर वैल्यूएशन जो मिलने होगी, रियल वैल्यूएशन, वो आपकी Nasdaq में अगर चली गई ना तो आपको रियल वैल्यूएशन का एहसास हो जाए कि हाँ भैया अब आपकी स्टॉक को रियल वैल्यूएशन मिली है, क्योंकि वहाँ के निवेशक जो हैं जो इंडिया में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे थे वो अब Nasdaq में लिस्टेड इस शेयर के ऊपर निवेश करने लगे और जितना ज़्यादा निवेश करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है लो वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है, अगर लो वैल्यूएशन पर वहाँ पर भी अगर आता है यही वैल्यूएशन यहाँ पर, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर कौन ऐसा होगा जो यहाँ पर निवेश करना नहीं चाहेगा, जबकि वहाँ पर तो पॉपुलर है Brightcom. तो यही चीज़ है कि सबसे बड़ी बात Nasdaq का बोनस पॉइंट ये है कि आपको वैल्यूएशन का जो यहाँ पर दिक्कतें हैं वो दूर होती हुई नज़र आएंगी। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आपका जो सर्किट वाला है ना वो थोड़ा सा ख़त्म होते हुए नज़र आएगा। आपका स्टॉक Nasdaq में जाने से पहले कहीं ना कहीं आपका एफ एंड ओ में आना चाहिए, फ्यूचर एंड ऑप्शन में ये स्टॉक शामिल हो जाना चाहिए। अब यहाँ पर ना ये सारी बातें सिर्फ सुनिए, इसका मतलब ये नहीं है कि अभी स्टॉक की चाल से कंपेयर कर दो, वो मैं लास्ट में बताऊंगा कि चल क्या रहा है एक्चुअली। वास्तव में आप भटक रहे हैं, आप मानने के लिए तैयार नहीं है कि एक्चुअली ये चल भी रहा है या नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर Nasdaq में लिस्टिंग से पहले यहाँ पर एफ एंड ओ में आना होगा और वहाँ पर तो सर्किट लिमिट तो वहाँ पर कुछ है नहीं है, लेकिन यहाँ वहाँ पर ऐसा नहीं है कि पाँच परसेंट पर रुक गए बस, तो वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। वहाँ पर तो आप देखते हो कि एक बिना एफ एंड ओ वाला स्टॉक भी वहाँ पर तीस तीस चालीस चालीस परसेंट चल जाता है। सेम टू सेम चीज़ें वहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। तो अगर वहाँ पर चलता है स्टॉक तेज़ी से और यहाँ पर ये स्टॉक धीमा चल रहा होगा तो उसको देखकर यहाँ पर असर पड़ेगा, यानी कि इंडिया के स्टॉक में पड़-, असर पड़ेगा, जो Bcg है उसके अंदर असर पड़ेगा और फिर उसमें भी उसके मुकाबले तेज़ी आने लगेगी। तो दोनों अलग-अलग नहीं चल सकते हैं, अगर वो तेजी से चलेगा तो इनको भी तेजी से चलना होगा। यहाँ पर एक और बड़ी बात है, यहाँ पर वेटेज, यहाँ पर वेटेज जो है ना वो बढ़ जाएगा। वेटेज यहाँ पर जो है बहुत तेजी से बढ़ेगा इसका। इवन इंडिया में यहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो है वेटेज मिल सकता है अगर Nasdaq में लिस्ट होती है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें छः से सात कंपनियां ही हैं इंडिया की जो कि यूएस में लिस्टेड है, एडीएस बोलें या कुछ भी बोलें तो वहाँ पर लिस्ट है। तो अगर ये वहाँ पर जाती है तो आपका पूरे स्टॉक मार्केट में हजारों शेयर्स हैं, उनमें से छः सात शेयर के साथ ये भी जुड़ता हुआ नजर आएगा जो कि यूएस में लिस्ट होगा, तो इसका ऑटोमेटिक यहाँ पर वेटेज बढ़ता हुआ नजर आएगा। इवन यहाँ पर इन्वेस्टर्स का और भी ज़्यादा फोकस Brightcom group के ऊपर होगा।
शर्त ये है कि उनको काम समझ में आना चाहिए। बहुत से लोग तो काम ही नहीं समझ पाए हैं Brightcom group का, रियलिटी तो फैक्ट तो यही है। और सबसे बड़ी बात, जो लोग, जैसा कि मैंने अभी बताया था, इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट और यहाँ पर जो फंड्स हैं ना, वो यहाँ पर डायरेक्टली Nasdaq में निवेश कर सकते हैं। जैसे कि वहाँ के म्यूचुअल फंड हुए, वहाँ का कोई भी अगर वेंचर हुआ तो अगर वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो Nasdaq से कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी शर्तें रहती हैं। एडीआर हम तब लिस्ट करवाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कुछ ये सोचकर कि भाई एडीआर करवा देंगे तो वहाँ का जो इन्वेस्टर यहाँ पर निवेश नहीं करना चाहता है कि भैया हमें ये मार्केट पसंद नहीं आ रहा है या वगैरह वगैरह, तो हम यहाँ पर निवेश नहीं करेंगे। वो ऑप्शन यहाँ पर जो है उनको मिलता हुआ नजर आएगा। Nasdaq पे अगर होगा तो जो चाहता है कि एड टेक में ये हो तो भाई साहब वहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट ऑप्शन और बढ़ जाएगा। वहाँ के म्यूचुअल फंड्स, वहाँ के वेंचर्स, वहाँ के जो लोग हैं उनके लिए तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट तो भर भर कर आ ही जाएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो इतने सारे बेनिफिट्स जो हैं वो आपको मिल जाएंगे और ये आपको पोर्टफोलियो ना बदल के रख देंगे। यहाँ पर बस थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में टाइम बुरा चल रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, सारी चीज़ें बर्बाद हो गई हैं। अब रोड टू Nasdaq तो हमने समझ लिया। अब आपको ये देखिए ट्रेड डेस्क के बारे में थोड़ा सा समझा देता हूँ। ट्रेड डेस्क के बारे में कि भैया आप समझ रहे हैं ना कि मॉर्ग अमेरिका में यहाँ पर मोटले फूल की रिपोर्ट्स जो मैं आपको बताता हूँ, आप भी नोटिस करते हैं, आप भी सर्च करते हैं, वहाँ पर एड टेक के बारे में बहुत ज़्यादा बात करी जाती है। अब आप कहोगे Brightcom group में इतने अच्छे फंडामेंटल है, फिर भी ये स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, फिर भी ये स्टॉक गिरता जा रहा है। आप ये बताइए ट्रेड एक्स में ऐसी क्या कमी है कि स्टॉक 120 130 डॉलर से आपका स्टॉक है 39 डॉलर यहाँ पर जा चुका था। ऐसी क्या कमी आ गई कि यहाँ पर ट्रेड एक्स में इतनी भारी गिरावट आ गई? तो क्या ये ट्रेड एक्स की गिरावट क्या वहाँ के लोगों के लिए एक ख़राब चीज़ है? वो ऐसा नहीं भाई, यहाँ पर जो है आपको पता है कि Nasdaq इंडेक्स गिर रहा है, बहुत ज़्यादा IT shares में गिरावट है, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है। ट्रेड एक्स में वही चीज़ हुई है, वही चीज़ आपके Brightcom group में हुई है। IT आपका डाउन है, किसी में ज़्यादा गिरावट है, किसी में कम गिरावट है। इवन यहाँ पर आपका हुआ क्या है Brightcom group के साथ कि यहाँ पर हमने देखा है 8000% का रिटर्न, क्योंकि 8000% का मार्केट में स्टॉक ऐसे बूम किया है, ना कि आपका इस तरीके से थोड़ा सा इधर हुआ, थोड़ा सा नीचे आया, थोड़ा सा धीरे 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 लॉन्ग टर्म वाली गाड़ी, ऐसा कुछ नहीं है, रॉकेट हो गया एक ही बार में। तो जो रॉकेट का हीटअप है वो कहाँ ले जाओगे? ऑलरेडी आपका स्टॉक काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दे चुका था, और ये रिटर्न आपको क्या और मुझे क्या पता है कि कौन सा बंदा कितना यहाँ पर पैसे डाल के रखा है, उसका कितना पैसा बन रहा है। जिसका बनेगा वो निकालेगा भाई पैसा, क्योंकि उनके लिए इनफ हो गया होगा और वो चाहते हैं निकालना, तो भाई वो उनकी मर्जी है। तो रनअप की वजह से भी एक ठंडापन हमने देखा, थोड़ी सी प्रॉब्लम आई, थोड़ी सी कुछ बातें उठ गई, ये सारी प्रॉब्लम आई।
और बीसीजी भी यहाँ पर नीचे आया, लेकिन मत भूलिए कि ट्रेड एक्स भी नीचे आया था वो शेयर, और ये आपको नहीं भूलना है कि ट्रेड एक्स भी एक टॉप लीडिंग कंपनी है और Brightcom group भी उसका टॉप कॉम्पिटिटर ही है। बाकी आपको मैं बता दूं एक खास बात जो कि आपको नोटिस करनी है कि भैया अभी ना आपको यहाँ पर हज़ार रुपये दो हज़ार की जो बात करी जा रही है, हज़ार रुपये चले जाएगा, पाँच सौ रुपये चला जाएगा। मैं आपको एक सीधी बात बता देता हूँ, इसकी इक्विटी नंबर ऑफ शेयर्स कितने, 209 करोड़। चलिए राउंड फिगर में 200 करोड़ मान के चलते हैं। अगर ये 500 जाता है तो आपका 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप हो जाएगा इस कंपनी का। हज़ार जाता है तो 2 लाख करोड़ का मार्केट कैप हो जाएगा इस कंपनी का, यानी कि 1 से 2 लाख करोड़ की कंपनी बन जाएगी। यहाँ पर जिस तरीके से अगर इनकी अर्निंग बढ़ती रही लगातार, जिस तरीके से मैंने बताया चाइना में अब जा रहे हैं, चाइना इन्होंने खुद बोला कि चाइना में फोकस है, चाइना एक बिग इकोनॉमी है, बड़ा पैसा वहाँ से हाथ लग सकता है और स्टॉक तभी चलता है जब आपकी अर्निंग लगातार बढ़ जाती है। और अर्निंग अगर तेज़ होंगी, मान लीजिए चालीस हज़ार पचास हज़ार करोड़ पर इनकी नेट सेल पहुंच जाती है अगले 2 से 3 साल में, तो आपको क्या लगता है क्या ये वैल्यूएशन यहीं पर बनी रही? नहीं, ये आपका ये वैल्यूएशन पा लेगा भाई। हज़ार जो आपका टारगेट है साढ़े सात सौ हज़ार, ये पॉसिबल हो जाएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अगर चालीस हज़ार करोड़ की नेट सेल होगी तो ईजिली हो जाएगा। अब आप कहिए कि आप यहाँ पर शॉर्ट टर्म में ये चीज़ हो जाए, हज़ार रुपये चला जाए, तो ये पॉसिबल शॉर्ट टर्म में है ही नहीं। क्या H D F C bank एक ही दिन में बन गया? क्या यहाँ पर टी सी एस एक दिन में बन गई या इन्फोसिस एक ही दिन में बन गई या एक साल में बन गई? ऐसा कुछ नहीं हुआ है। ये सारी चीज़ें सोचने वाली है। इवन यहाँ पर शॉर्ट टर्म काफ़ी ज़्यादा ख़राब है मार्केट में। 6 से 8 महीने एनालिस्ट बता रहे हैं कि अमेरिकन इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अमेरिका से ही हमारा पैसा आता है। वहाँ पर अगर चीज़ें बिगड़ी तो वहाँ के ऑर्डर थोड़े से कम हो जाएं, उनकी कटौती हो जाए, जिससे इकोनॉमिकल प्रॉब्लम आएगी हर जगह और यहाँ पर भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम आएगी। तो उस वजह से मैं कह रहा हूँ 6 से 8 महीने बहुत फोकस में रहने वाले, 6 से 8 महीने शॉर्ट टर्म में यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिल सकता, बहुत कम पॉसिबिलिटी है। हालांकि कुछ चीज़ें अगर जल्दी सही हो गई तो अलग बात। तो उम्मीद है आपको पूरी बात अच्छी लगी होगी। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।